Welcome crypto traders, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। सबसे पहले तो यार एक बात कहूँगा, एक फिल्मी डायलॉग है, हिला दिया ना। यहाँ पर bonk के साथ कुछ ऐसा ही हो रहा है। बाईस हज़ार परसेंट का जो ग्रोथ है इसने दिया है, उससे कोई अछूती बात नहीं है, लेकिन यहाँ पर देखते ही देखते जिस तेज़ी से डाउन हुआ है bonk coin, ये यार सबको हिला देने वाला है। लेकिन यार सवाल ये है कि इन सबके बीच क्या bonk करोड़पति बनाएगा? क्योंकि जिस तेज़ी से ये बढ़ा था उसी तेज़ी से यहाँ पर डाउन हो रहा है। एक टाइम सत्ताईस हज़ार परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर दिखा रहा था और आज अगर देखोगे तो इक्कीस हज़ार परसेंट की ग्रोथ हो चुकी है और तेज़ी से नीचे की तरफ जा रहा है bonk coin. अगर यहाँ पर कल की तारीख में एक सौ अट्ठावन परसेंट था और सात दिन में कुछ डेढ़ सौ परसेंट और एक महीने में एक हज़ार ग्रो परसेंट की ग्रोथ थी, लेकिन आज देखोगे छब्बीस परसेंट डाउन हो गया है मार्केट। यहाँ पर bonk के पीछे कुछ करोड़पति बनाने के पीछे बहुत सारी थ्योरी है, क्योंकि आज की कंडीशन में bonk तीसरा सबसे बड़ा मार्केट कैपिटलाइजेशन के मामले में तीसरा बड़ा मेम कॉइन है। सीबा और डोज कॉइन के बाद इसका नंबर आ गया, पेप कॉइन को इसने पीछे धकेल दिया। एक वन बिलियन से भी ज़्यादा इसका मार्केट कैप यहाँ पर हो चुका है और वॉल्यूम भी देखेंगे 1.69 बिलियन है यहाँ पर। और ऐसे में वो कैलकुलेटिंग सप्लाई को देखते हुए इतनी बड़ी मार्केट कैप और इतनी बड़ी ग्रोथ अपने आप में बहुत बड़ी बात है। हालांकि सोलाना का टोकन है, इसने ग्रोथ यहाँ पर निकाल के दी है जो कि इसी टाइप की है, लेकिन जिस तेज़ी से नीचे गिरा वो भी यार कहीं ना कहीं वाली बात है, लॉस वाली बात है। आगे हम यहाँ पर बात करने वाले हैं एक कहानी के माध्यम से bonk coin को मैं यहाँ पर डिस्कस करूँगा, जिससे कि आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएगी। ठीक है, ध्यानपूर्वक देखिए, मज़े आएंगे और आपको अंत में एक सबक सीखने को मिलेगा। bonk coin में अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं या इस टाइप के कॉइन में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो। एक बार की बात है, गांव में <clears throat> एक बहुत बड़ा सेठ है जिसके पास बहुत पैसा था, वो आया और उसके साथ उसका एक पीए आया। अब गांव में जब वो पहुँचे, मैं कह रहा हूँ बहुत मज़े आएंगे, ध्यान से सुनना। तो जब गांव में पहुँचे तो वो उनके पास काम नहीं था, वो एक काम करने लगे। तो उन्होंने देखा कि यार यहाँ पर खरगोश बहुत सारे हैं इस गांव में, तो वो खरगोश पकड़ने लगे। अब जब खरगोश पकड़ने लगे तो बड़ी मुश्किल से उन्होंने एक खरगोश पकड़ा, दो खरगोश पकड़े, ऐसे करके तीन चार खरगोश उन्होंने पकड़ लिया। अब गांव वाले देख रहे हैं कि यार ये दोनों बंदे बाहर के हैं, गांव के भी नहीं है और खरगोश पकड़ रहे हैं, आखिर क्यों? हालांकि वो उस गांव वाले जितने भी थे पहले से ही यार खरगोश के आतंक से परेशान थे, क्योंकि वो आए दिन उनके फसलों को नष्ट कर देते थे, उनके घरों में घुस के नुकसान पहुंचाते थे। तो बहुत गांव वाले परेशान थे खरगोश के आतंक से। बहुत सारे खरगोश थे, मतलब उम्मीद से ज़्यादा ही उस गांव में। तो लोग देख रहे हैं कि यार खरगोश पकड़ रहे, खरगोश पकड़ रहे। अब एक बंदे से रहा नहीं गया, वो उनके पास आया, भाई साहब यार आप खरगोश क्यों पकड़ रहे हैं, आखिर क्या कारण है? तो उन्होंने बताया कि भाई साहब मैं खरगोश इसलिए पकड़ रहे हैं हम दोनों कि यार हम इसको शहर में जाके ऊंचे दामों पर बेचते हैं, ये एक तरीके से हमारा बिजनेस है। तो वो कहने लगे गजब यार, खरगोश भी शहरों में शहरों में बिकते हैं। उनने कहा अच्छी बात है यार, चलो अच्छी बात है। तो वो लड़का बेरोजगार था, उसने देखा कि यार भाई साहब यार तुम खरगोश पकड़ते हो, तुम सूट बूट में आए हो, जींस टाई टाई वाई कोट पैंट पहन के आए हो, तुम खरगोश पकड़ रहे हो, बड़ी मेहनत कर रहे हो, चलो मैं तुम्हारी मदद कर देता हूँ। ऐसे करके वो भी उनके काम में लग जाता है। दोनों आदमी जो बाहर से आए थे वो कह देते ठीक है हमारी मदद करो, तुम भी लग जाओ, तो इसके बदले में हम तुम्हें कुछ पैसा दे देंगे। वो भी कहने लगा ठीक है मैं बेरोज़गार हूँ वैसे भी, वो भी खरगोश पकड़ने लगा। अब दिन का एक दो खरगोश पकड़ने लगा। अब उसको उसके बदले में उसको शुरू में बीस रुपये तीस रुपये देने लग गए एक खरगोश पकड़ने के बदले में। वो दोनों ले लेते थे उससे खरगोश और कर लेते थे। अब वो लड़का देखने लगा मैं बेरोज़गार था यार, खरगोश पकड़ना तो बड़ा आसान काम है, चलो मैं भी अपने दोस्तों को, उसकी एक मंडली थी, संगठन था, उसने दो चार दोस्तों को और अपने को लाया और बोलने लगा ये भी काम करेंगे कल से, ये भी आपके लिए खरगोश पकड़ेंगे। अब दोनों आदमियों ने कहा ठीक है आपको भी काम दे देते हैं, आप भी खरगोश पकड़ो, आपको खरगोश के बदले में अब आपकी थोड़ी तनख्वाह बढ़ा देते हैं, एक खरगोश के हम पचास एक रुपये आपको देने लग जाएंगे। बोले ठीक है अच्छी बात है यार। अब ऐसे ही चलता रहा चलता रहा, खरगोश पकड़ने लगे। ठीक है, देखते ही देखते गांव वाले देखने लगे, बोले यार ये गजब क्या कर रहे हैं, खरगोश पकड़ रहे हैं, क्या चक्कर क्या है। वो भी आए, वो भी इंटरेस्ट लेने लगे। उन्होंने कहा यार ऐसा ऐसा मामला है, ये शहरों में बेचते हैं और हमसे खरगोश पकड़ाते हैं। बोले हाँ यार खरगोश से तो हम भी आतंक है, हमारी फसलें नष्ट होती है, तो चलो हम भी मदद करते हैं। ऐसे कर करके सब लोग उनके साथ जुड़ने लगे। अब bonk टोकन के साथ इसको रिलेट करना बहुत मज़े आएंगे, आप बहुत मज़े फील करोगे। ऐसे ही चलता रहा, धीरे धीरे खरगोश की संख्या गांव में कम होने लगी। अब क्योंकि यार रेगुलर खरगोश पकड़ेंगे संख्या कम होगी, देखते ही देखते खरगोश पकड़ने में बहुत जद्दोजहद करनी पड़ी, बहुत टाइम लगने लगा। तो ऐसे में दोनों वो दोनों जो बाहर से आए थे उन लोगों ने कहा एक काम करो, अब खरगोश कम हो गए हैं तो आपको एक खरगोश के बदले में हम आपको सौ रुपये देने लगेंगे। अब गाँव वाले खुश, उनने किया और वाह यार तो सौ रुपये मिलेंगे, अब तो पहले तो तीस रुपये से शुरू हुआ था। और लोग जुड़ जुड़ गए उनके साथ, बोले यार दूसरे कामों में तो इतनी कमाई नहीं है, चलो खरगोश ही पकड़ते, सौ रुपये मिल जाएंगे एक खरगोश के। खुश हो गए, खरगोश पकड़ने लगे। धीरे धीरे उनके पास इतना बड़ा बिजनेस हो गया कि खरगोश उनके जो पिंजरा लाए थे उसमें मुआ नहीं रहे, तो उन्होंने शहर से एक बड़ा पिंजरा लिया है। अब खरगोश सब उसमें रखने लगे। गांव वाले भी धीरे धीरे उनके साथ और संख्या में जुड़ने लगे, मतलब एक कम एक बिजनेस की तरह उस काम को करने लग गए। वो सब लोगों को काम दे दिया, सबको पर खरगोश सौ रुपये देने लगे।
अब देखते ही देखते और खरगोशों की संख्या कम हो गई। आसपास भी गाँवों में गए वो, वहाँ पर भी खरगोश नहीं। धीरे धीरे और खरगोश की संख्या कम हुई तो उन्होंने कहा है काम करो यार, खरगोश कम हो गए, ज़्यादा टाइम लगता है, अब आपको एक खरगोश के बदले में हम दो सौ रुपये देंगे। लाओ। उन्होंने कि वाह यार दो सौ रुपये मिलेंगे, चलो खरगोश और भी पकड़ते हैं खरगोश को। तो ऐसे ही चलता रहा चलता रहा, खरगोश धीरे धीरे और कम होते गए। एक टाइम ऐसा आया कि यार खरगोश के लिए उनको इतना भागम भाग करनी पड़ी और एक खरगोश के बदले में उनको यहाँ पर तीन सौ रुपये तक मिलने लग गए। बस दिन का एक या कभी कभार तो दिन का एक भी नहीं मिलता था, ऐसे ही चलता रहा। फिर एक टाइम पूरे खरगोश ख़त्म हो गए। अब अब तीन सौ रुपये उनको तो लालच लग गए, दूसरे काम छोड़ छाड़ के खरगोश पकड़ने लग गए। ऐसे ही खरगोश मिल नहीं रहे थे तो सेठ ने सोचा यार खरगोश नहीं मिल रहा है, बहुत टाइम लग रहा है, काम करो अब प्रति एक खरगोश के हम पाँच सौ रुपये आपको देंगे, खरगोश लेके आओ आपको पाँच सौ रुपये एक खरगोश के मिलेंगे। अब जितने भी गांव वाले थे, जो लोग पाँच सौ रुपये तो उन्होंने जीवन में कभी नहीं कमाए थे एक दिन में, वो सोचने लगे चलो यार हम भी खरगोश पकड़ते हैं। ऐसे ही करते करते पूरे गाँव में खरगोश ख़त्म हो गए, बाहर भी खरगोश ख़त्म हो गए। अब एक दिन होता क्या है कि जो उनका सेठ रहता है वो बाहर जाता है और सेठ का जो पीए, जो दो लोग साथ में आए थे वो पीए था एक, वो गांव वालों के पास जाता है और कहता है काम करो, मेरे पास कुछ खरगोश है, इनको आप मुझसे तीन सौ रुपये में ले लो और सेठ को पाँच सौ रुपये में दे देना, बेच देना, ठीक है, और मेरा भी ध्यान रखना यार, थोड़ा बहुत फ़ायदा मुझे देते रहना। तो गांव वालों ने सोचा बड़े यार अच्छी बात है, यहाँ पर तीन सौ रुपये में मिल रहा है, फिर ये दे रहा है और पाँच सौ में अपन सेठ को भेज देंगे, दो सौ रुपये का मुनाफा अपने को सीधा सीधा। अब लेकिन यहाँ पर सवाल ये था कि सेठ से मत बोलना यार कि मैंने आपको खरगोश यहाँ पर दिए हैं। अब गांव वालों ने इस बात पे हामी भर दी, उन्होंने कि ठीक है हम नहीं बोलेंगे, हमें आप खरगोश देना और आ, हम सेठ को पाँच सौ में बेच देंगे। अब गांव वालों ने दिमाग कुछ भी नहीं लगाया क्योंकि लालच सबसे बड़ी चीज़ होती है। उन्होंने तीन सौ रुपये में खरगोश ले लिया। अब क्या करा, गांव के जितने भी लोग थे जो खरगोश पकड़ते थे उन सब ने यार जो जो पिए था उससे खरगोश खरीदे तीन तीन सौ रुपये में, सबसे खरीद लिए। अपना घर, अपनी जायदाद, अपने जो जेवरात थे, अपने जो रिजर्व पैसे थे बैंक में थे, सब निकाल निकाल के खरगोश ले लिए और अपना हिसाब करने लगे। हर व्यक्ति के पास दो सौ, तीन सौ खरगोश, पाँच सौ खरगोश, पचास खरगोश, ऐसे अपनी कैपेसिटी के हिसाब से उन्होंने खरगोश ले लिए तीन तीन सौ में। अब सब अपना हिसाब लगाने लगे कि यार मुझे कितना प्रॉफिट होगा, क्योंकि तीन सौ में मैंने लिए, पाँच सौ में मैं सेठ को बेचूंगा, दो सौ का प्रॉफिट है, मेरे पास चालीस खरगोश है तो मुझे इतना फ़ायदा, मेरे पास दो सौ खरगोश है मुझे इतना फ़ायदा, ऐसा वो गुणा भाग करने लगे। उनको पता था आने वाले समय पाँच सौ में बेचेंगे प्रॉफिट होगा।
अब देखते ही देखते सेठ, उनको पता था सेठ बाहर गया है, आएगा थोड़े लेट। अब वो जब समय हुआ तब इंतज़ार कर रहे, बोले सेठ नहीं आए यार। तो बोले चलो आएगा, थोड़ा और इंतज़ार करते हैं। फिर थोड़ा समय बीता, दो घंटे हुए, बोले सेठ नहीं आए यार। अरे बोले सेठ शहर से बाहर गया है, समय लगेगा तो वेट करते हैं। ऐसा करके दिन भर हो जाता है, सेठ वहाँ नहीं आता है। और ऐसे ही करते करते एक दिन बीत जाता है, दूसरा दिन बीत जाता है, लेकिन सेठ नहीं आता है। अब गांव वाले सब अपनी पूंजी फंसा फंसा कर खरगोश खरीद कर बैठे हुए हैं और देखते ही देखते जो सेठ और उसका जो पीए था वो रफू चक्कर हो जाते हैं, भाग जाते हैं, सब कुछ छोड़ के, सब पैसा इनसे लेके। अब सोचिए इस बात से क्या सार निकलता है। इस बात से ये सार निकलता है कि उन्होंने जिन खरगोशों के बदले में पचास रुपये एक टाइम, तीस रुपये में खरगोश खरीदा, पचास में खरीदा, सौ में खरीदा, दो सौ में खरीदा, ढाई सौ, तीन सौ में खरगोश खरीदे, वही खरगोश उन्होंने तीन सौ रुपये पर खरगोश के हिसाब से गांव वालों को बेच के और रफू चक्कर हो गए। अब उन्होंने कितना प्रॉफिट कमाया यहाँ पर, समझ रहे बात को। अब आपको मैं सार बताऊँ, जो दो लोग गांव में आए थे ना, वो जो पीए था और जो सेठ था, वो सेठ था शेयर मार्केट का, ठीक है, स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो मार्केट का बंदा। और जो पीए था वो सट्टा बाजार का था, सट्टे बाजार में काम करता था। उन दोनों ने दिमाग लगाया और सस्ते दामों पर पहले लालच दिया और महंगे दामों पर उनको बेच के और रफू चक्कर हो गए। अब यही इम्प्लीमेंट यहाँ पर इस टाइप के टोकनों के साथ होता है। मैं यहाँ पर आपको होपलेस नहीं कर रहा हूँ, ना ही मैं कोई क्रिप्टो एडवाइस दे रहा हूँ, ना ही कोई इन्वेस्टिंग एडवाइस आपको दे रहा हूँ। ये सब आप मार्केट रिसर्च करके ही ट्रेडिंग करें, इन्वेस्ट करें, ठीक है। एक कहानी के माध्यम से हम तो कहानी बता रहे हैं, इसका कोई दूर दूर तक bonk से संबंध नहीं है। लेकिन कहानी ये है कि यहाँ पर आपको एक चीज़ दिख रही है कि इस टाइप के टोकन मार्केट में बहुत सारे आए हैं। अब सोचिए इस टोकन को लोगों ने यहाँ पर बाय किया, यहाँ पर बाय किया, यहाँ पर बाय किया और बाय करके बैठ गए। कहा था कि यार इक्कीस हज़ार परसेंट, सत्ताईस हज़ार परसेंट बढ़ा है, एक टाइम बहुत ज़्यादा हाई जाएगा, तब जाके इस टोकन को हम यहाँ पर सेल कर देंगे, ठीक है। जैसे कि वो पाँच सौ में बेचने के लिए दो सौ में, तीन सौ में उन्होंने ख़रीदा था, इसी टाइप से। अब हुआ क्या, उलट हो गया, जो कोइन है वो यहाँ तक पहुँचा ही नहीं है, उससे पहले ही नीचे गिर गया। अब जो उनकी प्राइस है उसका वैल्यूएशन जो तीन सौ में ख़रीदा वो तीन सौ लायक भी नहीं बचे और वो उससे भी नीचे आ गए, उससे भी नीचे आ गए। और क्रिप्टो मार्केट की मैं बात बताऊँ तो ऐसे कई कोइन हैं जो इसी टाइप का खरगोश वाली कहानी दोहराते हैं। आप लोग सोचते हैं रैली चल रही, रैली चल रही, खरीदते हैं खरीदते हैं, पूरी पूंजी वगैरह अपनी सब लगा देते हैं और स्टॉक करके बैठ जाते हैं, बोले भाव हाई जाएगा हम सेल कर देंगे। उन्हीं गांव वालों की तरह एक ना तो भाव जाता है ना वो व्यक्ति मिलते हैं, कोई नहीं मिलता और आपका लॉस हो जाता है यहाँ पर।
तो समझदार इन्वेस्टर वही है जो रेगुलर बेस पर प्रॉफिट ले। मैं ये नहीं कह रहा हूँ bonk टोकन ख़राब है, लेकिन आपको एक स्मार्ट इन्वेस्टर बनना पड़ेगा। भैया आपने जब ये टोकन एक महीने के अंदर अंदर इतना बढ़ गया तो आपने रेगुलर बेस पर प्रॉफिट क्यों नहीं लिया, लालच के चक्कर में क्यों पड़े? आपको रेगुलर बेस पर प्रॉफिट बुक करना चाहिए। अभी भी कह रहा हूँ प्रॉफिट बुक करना चाहिए। जब टोकन यहाँ पर आपने लिया, यहाँ पर सेल कर देते, फिर क्वांटिटी खरीद लेते, फिर यहाँ पर सेल करके फिर क्वांटिटी खरीद लेते। तो रेगुलर बेस पर प्रॉफिट बुक करना है, ऐसा नहीं है यहाँ पर लिया और आप सोच रहे हो कि मैं अब ऊपर जाएगा तभी बेच बेचूंगा, पता पड़ा वो नीचे चले गए और आपका पूरा प्रॉफिट जो दिखा था वो सब लॉस में चले गया। क्योंकि ये सोचिए एक टाइम में सत्ताईस हज़ार परसेंट प्रॉफिट दे रहा था, अब सोचिए सत्ताईस हज़ार परसेंट और आज इक्कीस हज़ार परसेंट, यानी कि छः हज़ार परसेंट का सीधा सीधा लॉस हो गया। छः हज़ार परसेंट किसको कहते हैं? आज स्टॉक में लगाओ दस परसेंट भी नहीं मिलता रिटर्न, एफ डी छः परसेंट देती है आपको, छः हज़ार परसेंट प्रॉफिट आपने खो दिया है। तो समझदारी, समझदार इन्वेस्टर बनो, समझदारी इसी में है, रेगुलर बेस पर प्रॉफिट लो, एक लंबे लालच के चक्कर में मत पड़ो, जो है वो भी गवा दोगे। तो इस वीडियो बनाने का सार यही है, bonk हो या कोई सा भी टोकन हो प्रॉफिट देते हैं, लेकिन प्रॉफिट लेना याद होना चाहिए। एक ऐसा नहीं है कि आ, लेके बैठ गए बस। तो पूरे क्रिप्टो मार्केट में अगर ये इम्प्लीमेंट करोगे तो कभी लॉस में नहीं रहोगे, हमेशा प्रॉफिट में रहोगे। शिबा ने भी प्रॉफिट दिया है, पेपकॉइन ने भी दिया है और बोन ने भी दिया है, लेकिन इन्वेस्टर स्मार्ट होना चाहिए तभी प्रॉफिट ले सकता है, अन्यथा नहीं। तो I hope आपको वीडियो समझ में आया होगा और ये कहानी से कुछ मिला होगा। कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर लिखना और वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल सब्सक्राइब। नमस्कार।